दोस्तों, इस माँ बाप के तीन बच्चे थे इन बच्चों को माँ अपने कलुआ पती से बोली क्यों ना बच्चों के लिए एक बढ़िया लग्जरी बेड्रूम बनाया जाए और एक बढ़िया सा स्टडी टेबल जिस पर बच्चे पढ़ सके कलुआ ने सबसे पहले तीनों बेड को बाहर निकलवाया और एक बढ़िया और लग्जरी बेड्रूम बनाने के लिए कहा सबसे पहले स्टील का स्ट्रक्चर तयार किया जाता है गद्डे बिचा दिये जाते हैं गद्दे बिछाने के बाद उसे पर लकडी का बेरियर बना दिया जाता है जिससे बच्चे नीचे ना गिरे और बेड़ पर चढ़ने के लिए सीधियां बना दिया जाता है और सीधियों के बीच में एक छोटा छोटा सा बॉक्स बना दिया जाता है अगला पार्ट देखने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें